आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं bollywood जगत की कुछ खास खबरें। इससे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। फैमिली के साथ रेस्टोरेंट में डिनर करने पहुंचे अर्जुन कपूर, बॉयफ्रेंड के साथ दिखी अंशुला तो ब्लैक आउटफिट में सोनम कपूर ने ढाया कहर। कितनी बदल गई सलमान खान की ये हीरोइन, लोग बोले प्लास्टिक सर्जरी करवाकर। बॉयफ्रेंड रॉकी के साथ कोजी हुई हिना खान, सनसेट के सामने कपल ने दिए रोमांटिक पोज। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। फैमिली के साथ रेस्टोरेंट में डिनर करने पहुंचे अर्जुन कपूर, बॉयफ्रेंड के साथ दिखी अंशुला तो ब्लैक आउटफिट में सोनम कपूर ने ढाया कहर। जी हाँ, रेस्टोरेंट में अर्जुन कपूर का काफी TRENDING लुक देखने को मिला है। एक्टर ने ब्लैक टी शर्ट के साथ ब्लू डेनिम कैरी की थी। अर्जुन ने अपना ये लुक बालों को हाफ टाई को आंखों पर स्टाइलिश चश्मा लगाकर पूरा किया है। वही बात करें सोनम कपूर की तो वो ऑल ब्लैक लुक में पहुंची। सोनम एक लॉन्ग ड्रेस कैरी की थी। एक्ट्रेस ने अपना लुक खुले बालों और रेड लिपस्टिक के साथ पूरा किया था। सोनम ने हाथों में एक छोटा सा ब्लैक बैग भी लिया हुआ है जो उनके लुक में चार चांद लगा रहे हैं। सोनम कपूर के पति आनंद आहूजा भी यहाँ स्पॉट किए गए हैं जो काफी सिंपल लुक में नजर आए हैं। वहीं अर्जुन कपूर की छोटी बहन अंशुला भी इस दौरान अपने बॉयफ्रेंड के साथ दिखाई दी। बढ़ते अगली खबर की ओर। कितनी बदल गई सलमान खान की ये हीरोइन, लोग बोले प्लास्टिक सर्जरी कराकर। जी हाँ, कभी bollywood पर राज करने वाली एक्ट्रेस आयशा टाकिया ने इंडस्ट्री से दूरी बना रखी है। वह लंबे समय के बाद मुंबई एयरपोर्ट पर दिखाई दी। उन्होंने पेपराजी को फोटो के लिए पोज दिए। इस दौरान उनके लुक के काफी बदलाव देखा गया। वह पहले से काफी ज्यादा बदल गई है। आयशा के साथ उनका बेटा और एक दोस्त भी है था। गहरे नीले रंग के सूट और खुले लंबे बालों में आयशा सिंपल लग रही थी। उन्होंने काला मास्क पहना था, लेकिन फोटोग्राफर्स के कहने पर उन्होंने इसे हटा दिया था। आयशा के साथ मौजूद उनके बेटे मिखेल ने हरे रंग की शर्ट, काली पैंट पहनी थी और अपनी पीठ पर एक बड़ा बैकपैक रखा था। उन्होंने आयशा के साथ एयरपोर्ट के सिक्योरिटी ऑफिसर्स को अपने डॉक्यूमेंट्स दिखाए और अंदर चली गई। आयशा आज भी पहले जितनी खूबसूरत है, लेकिन उनके बदले लुक को लेकर कमेंट्स करना शुरू कर दिया गया है। उन्होंने प्लास्टिक सर्जरी करवाई है। जी आप फिल्म वांटेड के पोस्टर में सलमान खान संग आयशा टाकिया। पेपराजी विरल भयानी ने जैसे ही आयशा टाकिया के इस वीडियो को शेयर किया, वैसे ही यूजर्स की कमेंट्स की बाढ़ आने लगी है। एक यूजर ने लिखा, प्लास्टिक सर्जरी के बाद आयशा ने अपना चेहरा खराब कर लिया। एक ने लिखा, क्या थी और क्या हो गई। एक और यूजर ने लिखा, इतने बुरे थोबड़े में कौन देखना चाहेगा इनको। एक अन्य यूजर ने लिखा, सामने दिखी होती तो पहचान में भी नहीं आती, अच्छा हुआ बता दिया। आयशा टाकिया के पति फरहान आजमी। जी हाँ, आयशा टाकिया ने फरहान आजमी से शादी की है। वह एक रेस्टोरेंट मालिक है। साल 2020 में आयशा और फरहान ने अपने होटल को क्वारंटाइन सेंटर में तब्दील कर दिया था। उन्होंने अपने होटल को क्वारंटाइन सेंटर के तौर पर बीएमसी और मुंबई पुलिस को सौंप दिया था। आयशा और फरहान की इस पहल की सरकार ने भी तारीफ की थी। आयशा टाकिया की फिल्में, जी हाँ, आयशा टाकिया ने अपने करियर की शुरुआत एक मॉडल के रूप में और फाल्गुनी पाठक के गाने में चुनर उड़ उड़ जाए से लोगों को ध्यान अपनी ओर खींचा। बाद में उन्होंने टार्जन the wonder car से bollywood में डेब्यू किया। साल 2004 में बेस्ट डेब्यू के लिए फिल्म मेकर फिल्मफेयर पुरस्कार भी जीता। उन्होंने Dil Maange More, Door, no smoking wanted, Salma Salaam Ishq और पाठशाला जैसी फिल्मों में काम किया है। साल 2011 में आखिरी बार बड़े पर्दे पर दिखाई दी थी। इसके बाद उन्होंने फिल्मों से दूरी बना ली। बढ़ते अगली खबर की ओर। बॉयफ्रेंड रॉकी के साथ कोजी हुई हिना खान, सनसेट के सामने कपल ने दिए रोमांटिक पोज। हाँ, हिना खान ने रॉकी के साथ ये रोमांटिक तस्वीर अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेयर की है, जिसमें कपल एक दूसरे की बाहों में दिखा। इन तस्वीरों में हिना खान और रॉकी सनसेट कैजुअल लुक में दिखे, जो सनसेट के सामने कोजी पोज देते नजर आ रहे हैं। हिना खान और रॉकी पिछले लंबे वक्त से एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। कपल की केमिस्ट्री एक्ट्रेस के फैंस को भी खूब पसंद आती है। बता दें कि 14 फरवरी यानी वैलेंटाइन डे पर रॉकी अपना बर्थडे भी सेलिब्रेट करते हैं। इस मौके पर भी हिना ने उनके साथ एक फोटो शेयर कर बर्थडे विश किया था। रॉकी जायसवाल ने हिना खान की मुलाकात उनके पहले सीरियल ये रिश्ता क्या कहलाता है के सेट पर हुई थी, तभी दोनों एक दूसरे को दिल दे बैठे थे। जी हाँ, वर्क फ्रंट की बात करें तो हिना खान ने हाल ही में बिग बॉस 17 के विनर मुनव्वर फारूकी के साथ एक म्यूजिक वीडियो शूट किया है, जो जल्द ही रिलीज होने वाला है। इसी तरह के दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराओगे आपका रूबरू। तब तक के देखते रहिए एमएनएस न्यूज नेटवर्क। मेरे साथ यानी अर्शी अंसारी के साथ। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।